अल्मोस बराबर में आज का हूँ अल्मोस बराबर और यह बन निकल गया So hello guys, welcome back to the KSC Vlogs, welcome back to the channel आज बहुती बढ़िया हम लोग कमपैरिजन ले के आएं जैसा कि आप लोग को पता है, रॉलन्फिल्ड ने अपनी हंटर को लांच कर दिया है और यह भी 350 CC की है यहां पर हमारे पास है जो उसके कमपैरिजन में है वो है हॉन्डा हाइनेस CB 350 तो दोनों बाइक जो है बहुती बढ़िया है अगर मैं सेग्मेंट की बात करूँ, सब चीजों की बात करूँ तो दोनों अल्मोस सेम है, हो सकता है रोलन फिल्ड ने हॉन्डा, CB, हाइनस को बीट करने के लिए हंटर को बनाया है हाला कि लुक दोनों का बढ़िया लगता है इसका कुछ अलग लुक है, उसका कुछ अलग लुक है बागी आप लोग ने डिटेल कमपैरिजन इससे पहले देख लिया होगा इस केजी कम है, तो यहाँ पर थोड़ा से अडवांटेज शारी भाई को मिलेगा देखते हैं क्या बाकी तो रिजल्ट तो आप चला के ही देखेंगे तभी पता चलेगा प्रैक्टिकल करेंगे तभी हमको समझ में आएगा कि भाई में क्या अंतर है तो चलिए थोड़ा साउंड सुना देता हूं आगे बढ़ने से पहले दोनों की साउंड जो है मेरे को आलमोस्स सेम लगती है हलां कि मैंने कमपैरजन वाले में भी सुनाया है अगर आप लोग ने मिस कर दिया कमपैरजन वीडियो तो उनके लिए तो यह हंटर की साउंड थी दोनों की साउंड अलमोस्स सेम साउंड कर रही है थोड़ी सी डिफरेंड है आप लोग कमेंट करके बताएं किसकी आपको साउंड जादा पसंद है और डिजाइन में कौन सी जादा आपको अच्छी लग रही है चलाते हैं वह देखते हैं क्या रिसल्ट निकल के आता है तो शाइब भाई चलाएंगे हाइनेस हम चलाने जा रहे हंटर कर दो कर दो कि अ घंटर में पावर की कमी लग रही है यार सीवी तो तगड़ी बाग गई और यह मैं निकल जा गए बहुत तगड़ी बाग गई सीवी ओ भाई सीवी को हरारा इस इसको भी ना मुमकिन है रॉल एंफिल्ड से तो मैं भगा चुका हूं क्लासिक से ओ भाई कुंदर भाई लग रहा है बस ज्यादा दूर नहीं पीछे ही अपने यह भी तगली भाग रही है यार वाच वगे लगाया है मैंने वन टोइंटी तक ही ओ भाई साहब और यह मैंने पाच वागे लगा दिया है यहां तो सीन बदल गया पलट गया है अंटर बहुत तेज है अब बगड़ राहूं मैं पकड़ राहूं और भाई इसको जटके मिल रहे है आ गया मैंने अलनोर बरावर है अलनोर बरावर मैं आ चुका हूं आपकी तो नहीं पगड़ने दूंगा भाई मुझे लगता है कि अब शारिफ भाई सीधी रोड पर ही निकलेंगे और यह सीवी फिर निकल गई हाई हाई होंडा की बात यह लगे हार अगया हार मस्त भाग रही है सीवी मस्त अराना ना मुम्किन है उसको अलाकि मुझे लग रहा है मोन में ने धीरे की दी पूछते हैं तो पीछे हो गए तुम फिर आगे जाने लग गए तो वही बोला हूँ तो देख सकते हैं आप लोग इनने असलेशन कम नहीं किया था हंटर निकल गई थी पता नहीं क्या था लेकिन मज़ा आई दोनों गाड़िया बहुत चौकस है बहुत चौकस है चलिए अब हम चलाते सब्सक्राइब नहीं है अब हम अगर मैं इसकी देखूना क्लच बहुत स्मूध है इसकी बहुत हार्ड है चलिए अब शारी बहुत चलाएंगे तम मैं तो दो दिन से चला रहा हूँ कि आगे अपिन्न बाइबाए पाकी एडवांटेस तो मिल जाता है वेट का वो तो भाई ओवेस्जी बात है जा चाह जेरा गे नहीं लेकिन फिर भी इसमें पावर अच्छी दीये है असना हा रहा हूं एक नट में शारी भाई पीछे रहे गए और मज़ेदार हो रही है एक तुम देश मानना पड़ेगा हाइनेस में पावर है अब लगा है पाचवा गियर और हंडर बहुत पीछे है मज़ेदार है बहुत पीछे एंटर रोग लेता है है हंटर नहीं जी सकती है लुक लेकिन हंटर का अच्छा लग रहा है एक स्पोर्टी लुक भी आ रहा है रेट्रो लुक भी आ थोड़ा स्ट्रीट टूइन की तरह तो रिजल्ट बहुत तगड़े रहे मज़ा आ गई थोड़ी सी इसमें पावर की कमी लग रही है यह तो बहुत बढ़िया भाग रही आर पावर इसमें बहुत चौकस हैं इसमें इतनी ज्यादा पावर मेरे को देखने को नहीं आप लोग लेना चाहते तो आप लोग डिसाइड कर लिजे डिजाइन के हिसाब से मुझे यह अच्छी लग रही है लेकिन इसका लोगो बहुत प्रीमियम लगता है क्रोम में ठीक है यह थोड़ा सा मारा हुआ है स्टीट टूइन तो स्टीट टूइन जो है ना मेरी फेव करना है लाइक करना है वीडियो को शेयर करना में दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना मद भूलिएगा इंस्टर्ग्राम का हैंडिल आ रहा है इंस्टर्ग्राम में भी फालो करो या थोड़ा सपोर्ट दिखाओ यार क्या कर रहे हो यार इतनी महनत करें 400 वीडियो डा